गुरु पेरी सासंगा जी आप सभी को प्रेम बरी राधा स्वामी जी सासंगी जी आज जो हों आपको साखी सुनाने जा रहे है यहाँ साखी बड़े महराजी के समय के साखी देखिए एक बहन जो कि कही दिनों से कही सालों से डेरा जाया करती थी और नामदान की लाइनों में लगा करती थी लेकिन उन्हें ना जाने किस कारणवर्ष नामदान की बक्षिष आखिर तक नहीं हुई इस कारणवा बेहन बहुत ही रोती, बहुत ही परिशान होती और अपने भागे की दोहाई देती रेती लेकिन वहाँ इस बात से खुसती कि मालिक कम से कम मुझे डेरे बुलाता है ससंग सुनाता है और यहां के संगतों के दर्शन करवाता है वो कुल मालिक श्यम दर्शन देता है इससे ज़्यादा और किश्मत की बाद भाग्य की बाद क्या हो सकती सासंगे जिवा बेहन ऐसे ही समय गुजरता गया और डेरा आती गई और जब एक दिन ऐसा वक्त आया कि उसकी उम्र बहुत ज़्यादा हो गई लेकिन फिर भी उन्होंने ससंग घराना नहीं छोड़ा वहां सेवा करना नहीं छोड़ा देखिए वह मालिक तो जानी जान है वह ना जाने कौन सा कर्म कौन सी सेवा से समवप्त कर देता है हम और आप जी सभी टेरा जाते हैं सेवा करते हैं ससंग सुनते हैं लेकिन हम और आपको पता नहीं वह मालिक ना जाने कौन से सेवा से कौन से कर्म कौन से प्रारब्द को बदल देता है यही तो उसकुल मालिक की अप्रम पारधया में है जिसको हमा आज तक जान नहीं समझे समझ नहीं पाए देखिए उन बेहन के साथ क्या हुआ ससंग जी ना जानी कितनी जन्मों के ऐसे कर्मिते जिसके कारण उनको नामदान की बक्षिश नहीं हुई लेकिन वहां मालिक कुल मालिक जानी जाने वहां ससंग घर उन्हें बुलाता शेवा कर्वाता और ना जाने कितनी जन्मों के से कर्मिते जी ने सेवा के मध्यम से शब कुछ रमाप्त करके उनको निर्मल कर दिया तो यहां साकिय हम आगे बढ़ते ही जब वहाँ एक बार हजूर महराजी से नामदान के लिए लाइन में लगी तो बाबाजी महराजी ने पूछा कि आप घर में खाना बनाती हों तो उन बहन जी ने कहा जी हां तो बाबाजी महराजी ने कहा सबजी में नमक कितना डालती ही तो उन बहन ने कहा बाबाजी अंदाजे से ठिक ठिक डाल देती हूं उसे नामदान मिल गया सासंगा जी अब देखी उस मालिक की रहमत इतने दिनों से जिसे की नामदन नहीं मिल रहा था एक छोटे से सवाल ने उन्हें नामदन की बक्षिश करवा दी सासंगा जी पास में खड़े सिवदार सब हैरान थे कि हजूर नहीं हाँ एक अलग से सवाल कभी नहीं पूशा आज इन बेहन से इस सवाल के पूशने के पिछे क्या राज हो सकता है सासंगा जी सभी सिवदार भाय बेहन ने हजूर से इस सवाल पर उनके दयामेहर जाननी चाही तो बापा जी बोले कि उस बहन का समय थोड़ा ही बचा है बजन शुमरन का समय भी नहीं है उसके पास अब जब खाना बनाएगी तो मेरी बात उसे नमक डालते-डालते याद आती जाएगी तो मैं उसी याद यानि कि जिस समय उसको याद आएगी वही उसका शुमरन बنا जाता है उसे भी एक पल नहीं लगता उसका सारा भजन शुम्रन वहां एक छोटी सी याद में करवा लेता है इस बहन के साथ भी तो यही हुआ अब देखिए जब दो चार छे महीने के बाद पता चला कि वहां भीबी अपनी देह को छोड़ चुकी है यानि कि उसकुल मालिक क घर पहुँच चुकी है सासंगा जी हजान का सारे सेवादार उश्रसंगी हैरान हो गए कि देखिए उसकुल मालिक के दयापरम पार है उसने जिसे बशन शुम्रन जितने वक्त में करवाना है वह किसी भी माद्यम के जरिये करवा सकता है अब संतों की महीमा और दया मेर जवा करती गई अपने मन में मलाल भी हुआ कि मुझे नामदान नहीं मिल रहा ना जाने मेरे कितने ऐसे कोटे करमे है ना जाने कितने जन्मों के ऐसे पाप है जिसके करण के मुझे नामदान के बक्षिश नहीं हुई लेकिन देखिए अब अगर वहाँ पवित्र हुई उस सबहे शसंग में जाकर ससंग शुनना, संगत की शेवा करना और बड़े ही प्रेम प्याज से गुरु घर में जाकर उसे विनर्मता और दया प्रेम से अपने शम का दान करना यानि कि शमे का दान करना यही तो उत्तम सेवा है हुजूर बड़े महराजी हमेशा किया करते थे कि शेवा का फल जिस दिन शेवादार को पता लग जाएगा उस दिन सेवादार सारे दुनिया के सबसे कीमती शमय में जो समय ही उसको छोड़कर एक पेर पे खड़ा होके शेवा करना शुरू कर देगा तो सेवा प्रम पारे मालिक जानी जाने उसके बारे किशी को नहीं पता कि वहाद सेवा से क्या से क्या कर शकता है तो सासंगा जी यह साकी आपको कैसी लगी अगर यह साकी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा, सेयर कीजेगा चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइगन को प्रेस कर ले जिससे के आपको इसे वीडियो मिल सके जी अन्त में आप सभी को प्रेम भरी राधा स्वामी जी शुक्रिया फिर मिलते किसी और वीडियों तब तक आप जी अपनों और अपनोंगा ध्यान रखे